गदर पाटी अते शीद करतार सिंग सरबा पाग दूज्जा, साड़ा नाम ते साड़ा कमा अज पहली नवंबर उन्नी सो तेरा नूँ पार्त दी तवरीख विचे कनमा समत चलदा है क्योंकि अज अंग्रीज जी राज़ दे बुर्द परदेश विचे देसी जवान विचे जंग शिड़ता है अज दा दिन शोग है अंग्रीज रादी जड़ खारन वाला खर गदर उर्दू अते गुर्मकी एक वार्तो जाहर हुंदा है कर तो दास यर मील दूर परदेश विचे इसक वार्दा शपना एक जेहा कैम है जिस उते निगाह मान दी खुशी पर ही नहीं सोंदी अज पार्त दी किसमत हस रही है नमिया मीदा ते नमे कमा दा विड़ा आ गया है अज चोबरां दे का मडाय हुए दिना उते जोश ते हिम्मत दा छिटा दे के उना वेचे नमी जान पाई गई है अज कलम दी ताकतनार अंग्रेज जी राज पर तोप बीड़ दती है जिस दा नास करे बिना बंद नहीं होगेगी अज जो हिंदी पाई यादी गलमी नो दूर कारना लई एक नमा संद करिया गया है जिस करके अंग्रेज सरकार दा लोह सुक गया है अज जो कम चले है जिस दी महीमा सारी दुनिया विच्छोबेगे जिस गल दिया साड़े पुत्र ते पुत्रे खुशी नाड करिया करना के साड़ा नाओ की है गदर कम की है गदर साड़ा नाओ ते कम एक ही है कोई पुछ गेश दी लोड नहीं सवाल तो जवाव पहलना हाजर है गदर दीगी लोड एक गदर क्यों होवेगा किस तरह होवेगा काद होवेगा लोजी सारा पेत दास दिन दे हां हिम्मत है ता सुन लवो नहीं कारनू पाज जाओ कित्थे गदर होवेगा पार्त विच काद होवेगा थोड़े बारसा विच क्यों होवेगा क्योंकि हुण अंग्रीज्यां दे जुल्म तो खलकत दुखी हो गई है अजादी दी खातर लड़न मारननों तयार है इस गदर दी खातर हर एक हिंदोस्तानी दा तयार हो जाना तरम है देड़ सो बरसां तो अंग्रीज्यां ने राज जमना रंबे होया है होडे होडे सारा हिंदोस्तान दब ले आ है रियास्तां विच अपने हत ओंदे जान दे हन मसा नपाल दे पटाने न दे दंदा तो बची हन उन बेड़ा आ गया है इस अगनू बजाया जावे इस बादत च्छाहत जालम सरकार नो बरवाद गीता जावे मुल्क दी पल आई दा रास्ता लब्या ते फड़े आ जावे अंग्रेज्यां दे राज ने मुल्क दा नास कर दता है जिते अंग्रेज्यां दे पापी चंडे दी शाम पेंदी है उत्तो खुशी पल विच उड़ जान दी है एक हरा पता नहीं चट दी जिस मुल्क विचे ना लोटेरेया ने देरा लाया उत्ते काल पलेग ते हैज्या होट पेंदी हैन पार्त नू इस मुझी नाड आजकल दो हथ कर नहीं पेंदी हैन जे इस कोल विचे जित होई ता मुल्क दी तरक्की दे चंडे उठाये जानगे ठारा सोस्त वंजा विचे पार्त दे लोकाने सोच बचार के अंग्रेज जानू कट के अपना राजबना उन दी खातर हिंदू ते मुसलमन ना ते राजा प्राजा साब कठे हो गए मैईदे में हिने गदर रंब होया जियों नाओ जिस दे नाओ ते होन भी अंग्रेज कंब दे हन पर पूरा इत्फाक ना होन करके अप बार खाली गया अंग्रेज जान उस वेले बहुत सारे लोकानों साई बना रहे सन रियास्ता खो रहे सन जे लड़ाई गदर ना होन ता बहुत सारे असी बन गए होन दे पंदरा बर्षा पिछो बबा राउं सिंग ने कुके तियार कीते अंग्रेज जान दी जड़ पूर्ट सुटी है कुक्या ने अंग्रेज्जान दी नौकरी शड़ दती ते उसनों पाप के हाथ गदर दा अपदेश करना लग पै ठारसोबहत्तर विचोना ने लड़ाई शुरू कर दती पर सुत्तेया विचो एक जागदा पाई किस तना लड़ सागदा सी सुर्वीर कुक्य अंग्रेज्जान आदमी आते बच्चे तोपानार उड़ाद ते ते सारे नामार्द देख दे रहे होन फिर उन्निसो पंज विच लड़ाई दा कम तो रिया जिसने पूरा करन दी खत्र महापोर्शान ते बहद्रा ने अपणिया जनना दतीया होने तड़ा देन दुगणा ते रात चोगणा बदा गे जन्दा है इस दे बड़े बड़े बदवान ते तर मात महन जीना दे नाम मूतियां दी लड़ी दी तना पार्त दी तवरीख विच लिखे जानगे इस तड़े दे प्राण है कि हिंदोस्तान विच गदर करके अंग्रेज राज नू बरवाद कीता जाये ते प्राज अपना राज संभाल के सुख नाल रहे एक अलता ठीक है पर कित थे हिंदोस्तानों कित थे सन फरेंसिक को एता दसो एते क्यों आये ते अखवार कड़न दी की सुझी सुनो हिंदोस्तान विच उन्नी सो पंज तो बहुत बड़ा पारी काम तो रहा तैन साला विच अंग्रेज थर थर कम बन लग पै फिर उन्नी सो सौत विच पंजाब विच अजीत सिंग ते लाजपतराई ने बार विच मामला बदन ते उल्ट बड़े जोर नाल पर चार कीता किरसान लठके न लहोर आ गए फोज भी बिगड़न लग पै सरकार ने अजीत सिंग ते लाजपतराई ने फ़ड़ के बर्मा पे इज़ दिता इस तो मगरो बर्मा विच बड़ा कम होया